इस योद वेच गुरु सहव दी बीरता ते उनना दी निडरता दरसाई गई है जिस वेच जाखमी हुन दे बावजूद भी इन्नी बहादरी देना लड़े इस योद वेच गुरु सहव दे तीर वज्जा सी जिसना जाखमी हो गए ते तीर वज्जन तो वाद फिर उस योद दे मदान वेच जहाँ की होया इस दे अत्यास वारे वीडियो वेच गल करांगे वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फते बीडियो शुरुकान तो पहला बेंती है के बीडियो नू पूरा सौनना क्योंकि सिख गुरु शुरी गुरु गोविंद सिंग सहेव जी दे बारे बहुत ही महात्त पुनतियास वारे इस विच दस्या गया है गुरु गोविंद सिंग जी ने अपने जीवन दी पहली लडाई पंगाणी दा युद लड़ेया जिस समय उन्ना दा नाम गोविंद राय सी ते उस समय उन्ना दी उमर महज भी 21 साल दे क्रीब सी इपंगाणी दे ही इस युद वेच गुरु गोविंद राय जी दे तीर वज्जा जी सकार्न ओहो जखमी हो गए इस युद दी सैना दी गल करिये ता गुरु गोविंद जी कोल बहुत ही काट सैना क्रीबन 2000 दे क्रीब सैनक सान जिन्ना दे वेच उन्ना दे मामा करपाल चांद ते पीर बुद्धु शा अपने पुत्रा समेत ते बीबी बीरो जी दे पंज पुत्तर जो के गुरु गोव पंद राय जी दे पुवा जी सान उन्ना दे पुत्रा ने गुरु जी दा इस युद वेच साथ दिता एक पासे जित्ते शंगु सा जी गुरु जी दी सैना दे सैना पती सान जो बहुत बहादर सान उथे ही दूजे पासे पहाडी राजयां दी सैना वेच हरी चंद हंडू पुरिया नामक एक तीर अंदाजी वाला जोदा वी सी जोके बहुत बलवान सी। सेनापती नजवत खानू मारं तो बाद खोद भी शहादत पालाई। काफी समय बाद जदो हरी चांद नों बेहोशी तों सोरत आई ता उसने देख्या के उस दी फोज दे सैनका दे वेच हफडा तफडी मच्ची होई सी। शंगूशा ते जीत माल दी शही दीतों बाद जद दी कमान गुरू गोविंदराय जीने अपने हथां वेच लई ते खोद जद दे मदान वेच उत्तरे। जद गुरू सहब आप अपनी सैना दी गवाई का रहे सानता उस समय हालात इस तरह दे बन गया सी के पहाडी राजियां दे वेच पगदर मच चुकी सी। उन्हा दिया फोजा पिछे हट रहे सान ए देख के हरी चंद ने गुरू सहब नू ललका रहा ते उन्हा नू अपने नाड जद करन दे ली केहा। पर सेखत या अस वेच ए दार्ज है के गुरू सहब ने युद्धे मदान वेच कदे भी युद्ध करन दी पहल नहीं किती। उन्ना ने दोश्मन नू ही पहल दती पहला बार करां दीते, इस योद दे वेच गुरु सहेव ने हरी चांदनू केहा के जेकर उन्ना दा समना कारना आया है ता पहला बार भी उसनू ही करना पएगा, उस समय गुरु सहेव ने हरी चांदनू तेन मौके दिते ता के ओहो गुरु सहेव ते बार करना पहले मौके जड़ो हरी चांदने गुरु सहेव ते बार किता ता पहला तीर गुरु सहेव दे कोड़े उते वज्या, ज़दो हरी चांददा पैला बार खाली चलेया गया ता फिर भी गुरु गोविन सेंग जी ने खोद उन्नाउ ते बार ना किता ते उसनू ही दूजा बार कारंदेली किहा दूजी वारी गुरु गोविन सेंग जी दे दस्तार नू छोंदा होया तीर साइड तो नी निकल के ला गया हरी चांद दा हंकार होन खत्म उंदा जा रहा सी ते गुरु सहेव ने फिर भी उसनों तीसरा मौका दिता के कि ते उसने मान वेच कोई अपसोस ना रहे जावे इसलिए गुरु सहेव जी ने उसनों फिर तो कहा अपने उपरवार करन लेई तीजी वारी दे बार वेच हरी चांद ने जरो तीर छड़्या ता गुरु सहेव दे पेने होय चमणे दी पशाक नू चीरदा होया गुरु जी दे पेट वेच हो तीर जावज्या तीर दी नोक गुरु जी दे पेट नू चीर दी होई अंदर जात असी स्रीर दे वेच जिसने नाल जाखम काफी डूंगा हो गया तुरांत ही गुरु सहेव ने अपने जाखम उपर कमर कसा वन्या ते उस्तो बाद तीर आने पथे विचो तीर लेके नौ टांकी अपमान दे नाल एनी जोर दी तीर छड़िया के तीर हरी चंद दी लोहे दी पेनी हुई पशाक नू चीर दा होया उस दे आर पार हो गया ते छाती विच तीर वजण कार्न ओथे ही टेर हो गया इस ते आस्दा वार्नन गुरू गोविंद सहेव जी ने अपनी हत लेक्त बचितर नाटक दे विच वी दिता है हरी चंद दी मौत तों बाद दोश्मन फोजा पहाडी राजयां दे जो भी सैनक बचे सान उनना विच पागदर मच गई ते ओह जोद दे मिदान नू छाटगे पाज गए इस तरह गुरू सहेव ने ते गुरू सहेव दियां फोजा ने जेत दा भीगरव जादता ते उनना ने आपने जीवन दी पहली जेत हासल कीती गुरु सहव जी बजितर नाटério की लिख दे हान कि जदो हरी चांद ने उन्हा उपर तीर वाला ता गुरु सहव जी ने उन्हा नूं तैन मौके दिते ते तीजे मौके समे उन्हा दे पेड़ विज तीर वज़्जा जिस नाल उहो ममूली जे जाकमी होगे परांतु वहःु ग्रु दी किर्पा रही के बाई ग्रु ने उन्ना नू सही सलामत रख्या ते ज्जाधा जखम ना होया। ते इस्तो बाद गुरु सहे लेख दे हैं के जडो उन्ना ने तीर चलाया ता एक तीर दे नाली ही लाइ और जो呢 both किरपा दे नाल उन्ना नू जत हासल होई अग्गे गुरु सहीब लेख दे हाना के उन्ना दिया इन्नी काट गेंती दिया फोजा ने भी दोशमन दे छके शड़ा देते ते अन गेंत ही दोशमन आनू टेर कार देता इस योद विचे जित्थे हरी चंद मारे आगे उथे जिते एक पासे गुरु सहेब बहुत प्रसान सान उत्थे ही उन्ना दे सैनका ने भी आपने बहादरी ते हांसले दा सबूत दिता सी उन्नी ही देन गुरु सहेब दे कार जदो बच्चे ने जनम लेया ता इस लड़ाई दी जित्थ तो प्रेरत होके ही गुरु जी ने जीत सेंग रख्या जिस दा आर्थ सी के जिसनू कोई जित्थ नहीं सी साकता पाव के जो जित्थ है जे कर तुसी पंगाणी दे युद्धे कार्ण, हालात, स्तितियां, विस्तार ए सब जानना चौन दे हो ता उस दा लेंक डिस्क्रिप्शन बेच दे दता है पंगाणी द युद्धा पूरा ते आस उस विडियो वेच जरूर सुनू इसे ही तरा दियां होर विडियो सुन दे लई सिख ते आस नू जानन दे लई चैनल नू हुने सब्सक्राइब कार लेना सुन दे लई तो हड़ा बहुत-बहुत ता अनवार जे कर विडियो चंगी लगी होवे लाइक ते शियर जरूर काना वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते